हेलो एवरीवन, मैं अमित TOPPERS COS ACADEMY पे आपका स्वागत करता हूं। बेटा हम लोग यहां पर क्या पढ़ेंगे, है ना, इस वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे? सर हमने लास्ट वीडियो में ना बिल्स पढ़ना शुरू किया था। हमने देखा था कि पार्लियामेंट में अगर कोई लॉ बनाना है गवर्नमेंट को तो वो लॉ कैसे बनाएगी? सर एक बिल को इंट्रोड्यूस करेगी और जब वो बिल इंट्रोड्यूस हो जाएगा तो गवर्नमेंट जो है वो लॉ बनाएगी। तो ये हमने देखा था, ठीक है। तो हमने देखा था वहां पे कि आपके चार टाइप के बिल्स होते हैं। कौन से? Ordinary bill, money bill, finance bill और constitutional amendment bill. यहां तक हम देख चुके हैं, ठीक है। अब सर इस वीडियो में हम क्या देखेंगे? सर उसमें हमने दो बिल्स देखे थे। हमने ordinary bill को पढ़ लिया था, हमने आपका जो money bill है उसे हमने पढ़ लिया था। इस वीडियो में हम बचे हुए जो दो बिल हैं वो देखेंगे, यानी कि फाइनेंस बिल देखेंगे और आपका जो है constitution amendment bill देखेंगे। तो बेटा ध्यान रखना, जिसने वो वीडियो नहीं देखा ना ध्यान से देख लेना, क्योंकि वो वीडियो देखोगे तो ये वीडियो आपको बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा। सारे कंसेप्ट, सारे जो मेन पॉइंट्स हैं वो उसमें समझा दिए हैं, तो वो आप जरूर देखना, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है अगर ये वीडियो देखना है तो, ठीक है। वो नहीं देखोगे तो ये वीडियो ऊपर से उड़ जाएगा, ठीक है। तो इससे बेहतर है आप वो वीडियो देख लो, थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट करो, दोनों चीजें आपको समझ में आ जाएंगी, आपके क्वेश्चंस डील हो जाएंगे, ठीक है। चलो बिल्स शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या देखना है? Finance bill. फाइनेंस बिल किसमें आता है? आर्टिकल 117 में, ठीक है। हमने क्या देखा था लास्ट वीडियो में? हमने देखा था पैसे से रिलेटेड दो टाइप के बिल होते हैं, एक होता है money bill और दूसरा होता है आपका क्या? फाइनेंस बिल। दूसरा क्या होता है? फाइनेंस बिल। हमने देखा था पैसे से रिलेटेड money bill और फाइनेंस बिल। तो जहां पे स्पीकर ऑफ लोकसभा बोल देते हैं कि ये बिल money bill है तो वो money bill हो जाता है। बाकी सारे बचे हुए बिल किसमें आ जाते हैं? आपके फाइनेंस बिल में आ जाते हैं। ऑटोमेटिकली पैसे से रिलेटेड कोई भी बिल है जिसे स्पीकर ऑफ लोकसभा ने money bill डिक्लेयर नहीं किया, वो क्या हो जाएगा? आपका फाइनेंस बिल हो जाएगा। तो यहां तक पहला पॉइंट समझ में आया। चलो अब यहां पे मैंने क्या बोला था लास्ट वीडियो में? मैंने बोला था कि जब भी पैसे से रिलेटेड कोई बात होगी, है ना, तो प्रेसिडेंट की प्रायर परमिशन लेनी पड़ेगी। तो money bill आपको इंट्रोड्यूस करना है तो आपको प्रेसिडेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी। बिना प्रेसिडेंट की परमिशन के आप money bill इंट्रोड्यूस नहीं करोगे। प्रेसिडेंट से पहले पूछना पड़ेगा, सर हमें पैसा खर्च करना है, हम क्या फाइनेंस बिल को ले आए? प्रेसिडेंट बोल देंगे आप ले आइए, तो आप money bill या फाइनेंस बिल ले आएंगे। अगर प्रेसिडेंट मना कर देंगे तो आप नहीं ला सकते। जनरली प्रेसिडेंट मना नहीं ही करते हैं, बट आपका ये फॉर्मेलिटी है जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रायर परमिशन ऑफ प्रेसिडेंट जो होगी वो नीडेड होगी। अगला पॉइंट मैंने क्या बोला था money bill में? मैंने बोला था कि जब भी पैसे से रिलेटेड कोई भी बिल होगा तो वो बिल आपका कौन शुरू करेगा? लोकसभा। पार्लियामेंट के दो हाउस होते हैं, कौन सा? लोकसभा और राज्यसभा। तो मैंने बोला था पैसे से रिलेटेड सारे बिल कौन शुरू करेगा? लोकसभा।
और उसके बाद वो कहाँ जाएंगे? राज्यसभा में। मैंने बताया था राज्यसभा पैसे से रिलेटेड बिल को शुरू नहीं कर सकता, तो इंट्रोड्यूस कौन करेगा आपका? लोकसभा। लोकसभा पास करेगा सिंपल मेजॉरिटी से, तो बिल कहाँ चला जाएगा आपका? राज्यसभा में। राज्यसभा बिल को पास कर देगा तो कहाँ चला जाएगा बिल आपका? प्रेसिडेंट के पास, है ना। लोकसभा राज्यसभा दोनों पास कर देंगे तो बिल कहाँ चला जाएगा? प्रेसिडेंट के पास। प्रेसिडेंट बिल को पास कर देंगे तो बिल क्या बन जाएगा आपका? एक्ट बन जाएगा। प्रेसिडेंट पास नहीं करेंगे तो बिल आपका एक्ट में कन्वर्ट नहीं होगा, बिल वहीं पे कोलैप्स कर जाएगा। ये थी आपकी फाइनेंस बिल की नॉर्मल ऑर्डिनरी कंडीशन। हमने money bill में देखा था कि money bill को राज्यसभा रिजेक्ट या अमेंड नहीं कर सकता, वो वाली कंडीशन आपका यहां पर फाइनेंस बिल में नहीं होगी। फाइनेंस बिल में राज्यसभा बिल को रिजेक्ट भी कर सकता है, बिल को अमेंड भी कर सकता है, मतलब बिल में कुछ चेंजेस करने हैं तो चेंजेस भी कर सकता है। और अगर राज्यसभा इस बिल से, फाइनेंस बिल से आपका सेटिस्फाइड नहीं है तो राज्यसभा उस बिल को रिजेक्ट भी कर सकता है। तो मतलब ये वाली कंडीशन हो सकती है कि लोकसभा ने बिल को पास कर दिया और राज्यसभा ने नहीं किया, है ना। कभी ये वाली कंडीशन तो नहीं होगी कि राज्यसभा पास कर दे और लोकसभा फेल कर दे, क्योंकि बिल शुरू ही होगा कहाँ? लोकसभा में। तो पहले लोकसभा पास करेगी तभी बिल कहाँ जाएगा? राज्यसभा में। तो सेकंड वाली कंडीशन आपका एग्जिस्ट नहीं कर सकती। तो अगर बिल आपका लोकसभा पास करता है और राज्यसभा पास नहीं करता, तो आर्टिकल 108 क्या बोलता था कि जब एक हाउस बिल को पास करेगा और दूसरा हाउस बिल को पास नहीं करेगा तब प्रेसिडेंट जॉइंट सिटिंग बुला सकते हैं। तब प्रेसिडेंट आपका जॉइंट सिटिंग को सबमन कर सकते हैं, जॉइंट सिटिंग को इनवाइट कर सकते हैं। और वो जॉइंट सिटिंग को प्रिसाइड कौन करेगा, हेड कौन करेगा? स्पीकर ऑफ लोकसभा। तो money bill में जॉइंट सिटिंग नहीं हो सकती थी, फाइनेंस बिल में जॉइंट सिटिंग हो सकती है। ठीक है, यहां तक समझ में आया। Money bill को आपका राज्यसभा मैक्सिमम 14 डेज तक रोक सकती थी, यहां पे ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं है। राज्यसभा जितने दिन चाहे उतने दिन फाइनेंस बिल को रोक सकती है विदाउट एनी बाउंडेशन। ये चीज भी समझ में आई। फिर क्या होगा, बिल दोनों हाउसेस से पास होके कहां गया? प्रेसिडेंट पे। क्या प्रेसिडेंट बिल को फेल कर सकते हैं? हाँ सर, प्रेसिडेंट बिल को फेल कर सकते हैं, मतलब एब्सोल्यूट वीटो को यूज कर सकते हैं। क्या प्रेसिडेंट बिल को रिकंसीडरेशन के लिए वापस भेज सकते हैं? हाँ सर, प्रेसिडेंट बिल को रिकंसीडरेशन के लिए वापस भेज सकते हैं। क्या प्रेसिडेंट आपका बिल को पॉकेट वीटो कर सकते हैं? हाँ सर, प्रेसिडेंट बिल को वीटो, पॉकेट वीटो भी कर सकते हैं। मतलब प्रेसिडेंट फाइनेंस बिल पे सभी वीटो पावर यूज कर सकते हैं। ठीक है, यहां तक ये सारी चीजें समझ में आई ना? मोटा मोटा आपको जो पूरा बिल है वो समझ में आ गया, है ना।
क्या money bill आपका लोकसभा में डिफीट होगा तो गवर्नमेंट कोलैप्स होगी? नहीं सर, money bill कहीं पे भी आपका डिफीट हो जाए कोई गवर्नमेंट कोलैप्स वाला कंडीशन नहीं होगी। यहाँ तक आपको ऑलमोस्ट सारी चीजें समझ में आ गई। एक वेन डायग्राम और बना रहा हूँ, ये और समझना। देखो money bill, money bill मैंने क्या बोला, money bill फाइनेंस बिल का पार्ट है। Money bill जो है वो फाइनेंस बिल का पार्ट है। फाइनेंस बिल में से जिस बिल को स्पीकर ऑफ लोकसभा ने बोल दिया money bill, वो तो हो गए money bill, बाकी सारे क्या रहे आपका फाइनेंस बिल। तो यहाँ पे अगर आपसे स्टेटमेंट पूछा जाता है कि all money bill, all money bill are finance bill, तो ये क्या होगा, ट्रू होगा। इसका उल्टा पूछा जाता है कि all finance bill are money bill, तो ये क्या होगा आपका, गलत होगा, क्योंकि money bill आपका लाई कर रहा है किसमें, फाइनेंस बिल में। तो सारे money bill फाइनेंस बिल होंगे, लेकिन फाइनेंस बिल money bill होगा ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया। एक वेन डायग्राम और बना लेते हैं, इस डायग्राम को भी समझना। Money bill और आपका ordinary bill, money bill और ordinary bill, और ये जो मैंने शेडेड पोर्शन किया है, ये जो मैंने शेडेड पोर्शन किया है, ये क्या होगा आपका फाइनेंस बिल। सर इस डायग्राम का मतलब क्या है? सर इस डायग्राम का मतलब ये है कि फाइनेंस बिल में ordinary bill वाली सारी कंडीशनें होती हैं, है ना। कौन सी कंडीशनों को छोड़ के? दो कंडीशनों को छोड़ के। सर कौन सी दो कंडीशन? पहली कंडीशन, क्या आपका फाइनेंस बिल केवल लोकसभा में इंट्रोड्यूस होगा, है ना, ये आपका money bill की कंडीशन थी जो फाइनेंस बिल में आती है। दूसरी कंडीशन कि फाइनेंस बिल को आपका लाने के लिए, इंट्रोड्यूस करने के लिए प्रेसिडेंट से प्रायर परमिशन लेनी पड़ेगी। तो ये दो कंडीशन money bill वाली आती हैं, बाकी सारी कंडीशन जो आती हैं किसकी आती हैं, आपकी फाइनेंस बिल वाली आती हैं। कैसे पास होगा? सिंपल मेजॉरिटी है। प्रेसिडेंट सारी वीटो पावर यूज कर सकते हैं, हाँ सर कर सकते हैं प्रेसिडेंट वीटो पावर सारी यूज। क्या money bill पे ज्वाइंट सिटिंग हो सकती है? हाँ सर money bill पे ज्वाइंट सिटिंग हो सकती है। तो ये दोनों ही डायग्राम आपके इंपॉर्टेंट हैं, दोनों ही वेन डायग्राम आप बना लेना, आपको यहाँ से भी कुछ क्वेश्चंस बनते हैं जो आप इजीली डील कर सकते हो। ठीक है, तो ये सारी चीजें हो गई, आपका मैप बना लो, माइंड मैप बना लो, चीजें आपके शॉर्ट में लिख लो, बाकी आपका क्या है हम डिटेल में सारी चीजें देखते ही हैं। ठीक है, तो देखो लिखते जाएँगे सारी चीजें। <clears throat> यहाँ पे क्या है, only Lok Sabha can bring this bill, तो केवल लोकसभा ही आपका फाइनेंस बिल ला सकती है। फाइनेंस बिल लाने की पावर आपका केवल लोकसभा को होगी, राज्यसभा को नहीं होगी। Prior assent of president is needed, राष्ट्रपति प्रेसिडेंट की प्रायर परमिशन लेना कंपलसरी होगा। ये दोनों कौन सी कंडीशन थी, money bill वाली। ये दोनों कौन सी कंडीशन थी, money bill वाली। बाकी सारी कंडीशन क्या होंगी आपकी फाइनेंस बिल में, ordinary bill वाली बाकी सारी कंडीशन होंगी, है ना। क्या है बाकी सारी कंडीशन आपका, both house of parliament will pass the bill by simple majority. Separately pass करेंगे किससे आपका, सिंपल मेजॉरिटी से। ठीक है, उसके बाद अगर एक हाउस पास करता है और दूसरा नहीं करता तो ज्वाइंट सिटिंग हो सकती है, है ना।
If one house pass the resolution and other does not, the president can summon joint sitting. Joint sitting कौन से आर्टिकल में आती है? सर जॉइंट सिटिंग आती है आर्टिकल 108 में। सर जॉइंट सिटिंग को प्रिसाइड कौन करता है? जॉइंट सिटिंग को प्रिसाइड करता है आपका स्पीकर ऑफ लोकसभा। ठीक है, अगला, the president can use all veto powers. President सारे वीटो पावर्स का यूज कर सकता है, मतलब प्रेसिडेंट इसे रिजेक्ट भी कर सकता है, सस्पेंसिव वीटो भी कर सकता है और आपका पॉकेट वीटो भी कर सकता है। तो ये सारी कंडीशन है आपकी क्या थी money bill की। All money bill will be finance bill, whereas all finance bill will not be money bill. Venn diagram बनाया था, वहाँ से था कि आपके सारी money bill फाइनेंस बिल होंगे, लेकिन सारे फाइनेंस बिल money bill नहीं होंगे। वेन डायग्राम बना के हमने ये चीजें देखी थी। तो money bill से फाइनेंस बिल से रिलेटेड इतने ही पॉइंट्स थे जो इंपॉर्टेंट थे, है ना। फाइनेंस बिल कवर हुआ। अब हम आपका कौन सा देखेंगे, constitutional amendment bill. Constitution amendment bill किसमें आएगा सर? ये आएगा आर्टिकल 368 में। सर बाकी जो बिल्स थे वो किसमें आते थे? पार्ट 5 में आते थे। बाकी सारे बिल्स जो थे वो किसमें आते थे? पार्ट 5 में। सर constitutional amendment bill जो है वो कौन से पार्ट में आएगा? सर वो आएगा कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 20 में। ठीक है, constitution amendment bill, कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने का प्रोसीजर जो आपका मेंशन है आर्टिकल 368 में, वो आपका कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से पार्ट में आता है? तो आंसर क्या होगा आपका? आर्टिकल 368 पार्ट 20 में आता है आपका constitutional amendment bill. अब यहाँ पे बात किसकी होगी? तो यहाँ पे बात होगी हर वो चीज जो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने के लिए होगी। ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे? Constitution amendment bill, है ना, सी ए बी। अब देखो यहाँ पे दो हाउसेज होते हैं। कौन सा हाउस होता है आपका? लोकसभा होता है, राज्यसभा होता है, और दू-, तीसरा ऑर्गन क्या होता है आपका? प्रेसिडेंट। पार्लियामेंट के तीन ऑर्गन होते हैं, है ना, क्या? लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट। तो आपका जो constitutional amendment bill है वो आपका लोकसभा भी इंट्रोड्यूस कर सकता है और राज्यसभा भी इंट्रोड्यूस कर सकता है। तो मतलब ये वाली कंडीशन भी हो सकती है कि लोकसभा पहले आया, पास होके राज्यसभा में गया, या फिर ये भी कंडीशन हो सकती है कि पहले राज्यसभा में आया, पास होके कहाँ गया? लोकसभा में। प्रेसिडेंट तो थर्ड नंबर पे ही रहेंगे, है ना, याद रखना। प्रेसिडेंट के पास बिल कब जाता है? जब दोनों ही हाउसेस से पास हो जाता है, तब बिल कहाँ जाता है आपका? प्रेसिडेंट के पास। दोनों हाउसेस से पास नहीं होगा तब तक प्रेसिडेंट, अ, के पास बिल आपका नहीं जाएगा। जो भी हाउस आपका शुरू करेगा वो बिल, वो हाउस उसे पास करेगा आपका स्पेशल मेजॉरिटी। जो भी हाउस शुरू करेगा वो किससे पास करेगा आपका? स्पेशल मेजॉरिटी, Special majority. Sir special majority क्या होती है? प्रेजेंट एंड वोटिंग का two by three. Present and voting का टू बाई थ्री होती है आपकी स्पेशल मेजोरिटी। तो दो भी, जो भी हाउस शुरू करेगा वो कौन सी मेजोरिटी से पास करेगा? सर स्पेशल मेजोरिटी से पास करेगा, मतलब टू बाई थ्री आपके प्रेजेंट एंड वोटिंग का। अगर पास हो जाता है तो बिल दूसरे हाउस में जाएगा, दूसरे हाउस में जाएगा वो भी पास कर देगा, दोनों हाउस पास कर देंगे तो कहां जाएगा? प्रेसिडेंट के पास बिल जाएगा। यहां तक सारी चीजें समझ में आई? पहला वीडियो देखा ना बेटा, ये चीजें तो अपने आप आपको अंडरस्टूड होंगी, ठीक है। चलो अब यहाँ पे आता है, मान लो लोकसभा ने बिल को पास किया, राज्यसभा ने नहीं किया, या राज्यसभा ने पास किया लोकसभा ने नहीं किया, मतलब कंडीशन कौन सी आई आपका? एक हाउस बिल को पास कर रहा है और दूसरा हाउस बिल को पास नहीं कर रहा, तब क्या होगा सर? तब कोई भी ज्वाइंट सिटिंग नहीं होगी। constitutional amendment bill में no joint sitting, no joint sitting, constitution amendment bill में कोई ज्वाइंट सिटिंग नहीं होगी सर। आपका प्रेसिडेंट ज्वाइंट सिटिंग को नहीं बुलाएंगे, एक हाउस ने पास किया दूसरे ने फेल कर दिया, बिल आपका खत्म हो जाएगा। इस कंडीशन में बिल आपका कोलैप्स कर जाएगा। क्या प्रेसिडेंट सभी वीटो पावर यूज कर सकते हैं? नहीं बेटा, प्रेसिडेंट कभी भी constitution amendment bill को रिजेक्ट नहीं कर सकते। President can not reject, can not reject. President कभी भी constitutional amendment bill को रिजेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि बेटा मान लीजिए constitution amendment bill से प्रेसिडेंट की ही पावरों में आपका चेंज हो रहा हो और प्रेसिडेंट उस बिल को पास ना करें, तो यहां पे एक पर्सन की चल जाएगी। हम नहीं चाहते, हम चाहते हैं डेमोक्रेसी में मेजॉरिटी का रूल हो, मेजॉरिटी जो बोले वो चीजें हो। हम नहीं चाहते कि वहां पे एक पर्सन जो बोले वो हो। इस वजह से आपका प्रेसिडेंट आपके constitution amendment bill को फेल नहीं कर सकते, पास करना कंपलसरी होगा। यहां तक constitution amendment bill आपको समझ में आया, ठीक है, ये चीजें समझ में आ गई, ठीक है आपका। देखो यहां तक सारी ही चीजें आपका समझ में आ गई। देखो कुछ चीजें और देखते हैं, कुछ चीजें आपका क्या देखते हैं, अगर कॉन्स्टिट्यूशन को आपने अमेंड किया और कॉन्स्टिट्यूशन को जो आपने अमेंड किया है वो किसी फेडरल फीचर को चेंज करता है। फेडरल फीचर क्या होता है बेटा? फेडरल फीचर वो होता है जहां पे पावर किसके पास होती है? स्टेट्स के पास। तो अगर कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट जो है, constitution amendment bill अगर किसी ऐसे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट को अमेंड करता है या कॉन्स्टिट्यूशन में कोई ऐसा अमेंड या चेंज करता है जिससे स्टेट्स की पावर अगर चेंज होती है, स्टेट्स की पावर अगर अफेक्ट होती है, तो वो बिल आपका जो होगा वो स्टेट से भी पास होगा। वो पहले पास कौन करेगा आपका? पार्लियामेंट पास करेगा। पार्लियामेंट ने पास कर दिया पार्लियामेंट ने पास कर दिया, फिर वो बिल कहाँ जाएगा? सारे स्टेट्स के पास, ऑल स्टेट्स, ऑल स्टेट्स के पास जाएगा। और जब उसमें से 50% से ज़्यादा स्टेट्स, है ना, 50% से ज़्यादा स्टेट अगर उसे पास कर देंगे तो वो बिल आपका क्या बन जाएगा? एक्ट बन जाएगा। अगर 50% से कम स्टेट उसे पास करेंगे तो बिल आपका क्या होगा? कोलैप्स कर जाएगा। एग्जाम्पल, सर एग्जाम्पल होता है जीएसटी। जीएसटी जो है वो स्टेट्स की टैक्स लगाने की पावर को आपका चेंज करता है, अफेक्ट करता है। स्टेट अपनी मर्जी से टैक्स नहीं लगा सकते, स्टेट की टैक्स लगाने की पावर को आपने अफेक्ट किया, है ना। तो जब अफेक्ट किया तो आपका वो किससे पास होगा? पहले पार्लियामेंट से, पार्लियामेंट के बाद स्टेट में जाएगा, स्टेट में भी 50% से ज़्यादा स्टेट, मतलब इंडिया में कितने स्टेट हैं? 28। तो अगर आपके 15 या उससे ज़्यादा स्टेट पास कर देंगे तो आपका एक्ट बन जाएगा। यहाँ तक समझ में आ गया ना? सिंपल चीज़ें हैं बेटा, कोई ऐसी बड़ी चीज़ है ही नहीं। <clears throat> ठीक है, तो इसी चीज़ को हम आपका जिसे स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले लो, बेहतर होगा आप एक neat and clean mind map बनाओ, क्योंकि neat and clean mind map बनाओगे तो वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहते हैं जब आप रिवीजन करते हो। तो याद रखना, रिवीजन के टाइम पे आप पूरी बुक को या पूरे नोट्स को पढ़ोगे, उससे बेहतर या उससे इंपॉर्टेंट क्या चीज़ होती है, जब आप माइंड मैप्स देखो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी सेकेंड्स में, विद इन सेकेंड्स में आपका क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, चलिए तो देखते हैं आपका, है ना, इसके सारे पॉइंट्स हम आपका देखते हैं। <clears throat> देखो, any house of parliament can move this motion, मतलब एनी हाउस में मतलब लोकसभा या राज्यसभा आपका constitution amendment bill ला सकते हैं। प्रेसिडेंट की परमिशन जरूरी नहीं है, क्योंकि प्रेसिडेंट की परमिशन जरूरी थी जब पैसे से रिलेटेड बिल था। तो पैसे से रिलेटेड बिल कौन से थे? money bill और फाइनेंस बिल। यहाँ पे प्रेसिडेंट की परमिशन आपका प्रायर परमिशन, प्रेसिडेंट से पहले पूछना जरूरी नहीं है, बाद में तो अप्रूवल आपको लेना ही पड़ेगा। ठीक है, अगला यहाँ पे क्या होगा? Both house of parliament separately pass the bill with special majority. Special majority क्या होता है? स्पेशल मेजॉरिटी होता है two by three present and voting से, वो आपका पास करेंगे। उसके बाद आपका यहाँ पे क्या है, अगला है there is no provision of joint sitting. मैंने बोला था जॉइंट सिटिंग आपका फाइनेंस बिल में नहीं होगी, सॉरी जॉइंट सिटिंग आपका constitution amendment bill में नहीं होगी, तो no provision of joint sitting. ठीक है, उसके बाद आपका क्या होगा, the president can not refuse constitution amendment bill. तो प्रेसिडेंट इस बिल को सस्पेंसिव वीटो कर सकते हैं, रिकंसिडरेशन के लिए वापस भेज सकते हैं, लेकिन आपका प्रेसिडेंट इसे रिजेक्ट नहीं कर सकते, है ना। तो कभी भी constitution amendment बिल को आपका प्रेसिडेंट रिजेक्ट नहीं कर सकते। ठीक है, अगला पॉइंट क्या है, <clears throat> according to the constitution of India there can be three types of constitution amendment bill, है ना, which is not necessary, Bill for which it is not necessary, ठीक है। अब यहाँ पे तीन टाइप के आपके constitution amendment bill होते हैं जहाँ कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट होता है, लेकिन वहाँ पे आपका आर्टिकल 368 में जो प्रोसीजर दे रखा है, स्पेशल मेजॉरिटी वाला जो प्रोसीजर दे रखा है, वो आपका फॉलो नहीं होगा। ये भी देख लेना। एक आपका क्या होता है जब किसी स्टेट का फॉर्मेशन होता है, है ना, सिंपल मेजॉरिटी से पास होता है ईच हाउस ऑफ पार्लियामेंट, और जब आपका special majority to be pass each house और special majority for their passage ratification by the resolution intended by the state. अब ये तीन तरीके के constitution amendment होते हैं, है ना। एक में क्या होगा आपका सिंपल मेजॉरिटी से पास हो जाएगा, दूसरे में स्पेशल मेजॉरिटी चाहिए होगी प्रेजेंट एंड वोटिंग वाली, और तीसरे में क्या होगा आपका, वो आपका पार्लियामेंट से तो पास होगा ही होगा, बस उसे रेटिफाई या उसे पास और कौन करेंगे, आपके स्टेट लेजिस्लेचर भी उस बिल को पास करेंगे। तो ये हमने आपके बिल्स देखे, ठीक है, चारों टाइप के बिल्स हमने यहाँ पे कवर कर लिए हैं। एक चीज मैं आपको और बता देता हूँ, सर क्या बताते हैं सर, देखो यहाँ पे आपको एक चीज बताता हूँ, <clears throat> ये चीजें देखना बिल्स में। बिल्स में अगर मैं बात बोलूं प्रेसिडेंट के एसेंट की, प्रेसिडेंट का एसेंट, तो दो बिल होंगे जिन पे प्रेसिडेंट का प्रायर एसेंट लेना कंपलसरी होगा। Prior, prior assent of president compulsory होगा। कौन से बिल पे? Money bill और फाइनेंस बिल पे। Money bill और फाइनेंस बिल, प्रेसिडेंट से परमिशन लेना जरूरी होगा पहले। वीटो पावर, वीटो पावर, दो बिल ऐसे होंगे जिस पे प्रेसिडेंट सभी वीटो पावर का यूज कर सकते हैं। कौन सा? Ordinary bill, ordinary bill, और दूसरा कौन होगा आपका? फाइनेंस बिल, ठीक है। और आपका ये चीज हो गई। दो बिल ऐसे होंगे जिन्हें लोकसभा इंट्रोड्यूस करेगा, है ना, लोकसभा इंट्रोड्यूस, लोकसभा इंट्रोड्यूस करेगा। तो लोकसभा किसे इंट्रोड्यूस करेगा? Money bill को, money bill को और क्या? फाइनेंस बिल को, है ना। लोकसभा इंट्रोड्यूस करेगा आपका money bill को और फाइनेंस बिल को। Money bill और फाइनेंस बिल को लोकसभा ही इंट्रोड्यूस करेगा, उसके अलावा कोई भी हाउस आपका इंट्रोड्यूस नहीं कर सकता, ठीक है। तो हम ये तीन पॉइंट याद रखेंगे। प्रेसिडेंट का प्रायर एसेंट चाहिए होगा money bill और फाइनेंस बिल पे। लोकसभा शुरू करेगा money bill और फाइनेंस बिल को। प्रेसिडेंट सारी वीटो पावर यूज कर सकते हैं किस पे? Money bill और सॉरी ordinary bill और फाइनेंस बिल पर। बाकी दोनों बिल पे प्रेसिडेंट आपकी वीटो पावर सारी यूज नहीं कर सकते, कुछ कर सकते हैं। एक चीज और देख लेते हैं, क्या? Joint sitting, joint sitting, joint sitting, joint sitting जो है, दो बिल ऐसे हैं जिसपे जॉइंट सिटिंग हो सकती है। कौन सा है आपका? Ordinary bill, ordinary bill और आपका कौन सा? फाइनेंस बिल, ठीक है, तो ये आप याद रखना, यहाँ से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप इजीली डील कर लोगे कि किस पे आपका जॉइंट सिटिंग होगी, किस पे नहीं होगी, कि कौन सा आपका प्रेसिडेंट का एसेंट पहले लेना पड़ेगा। तो सारी चीज़ें आप ये देख लो, नोट्स में लिख लेना, इजीली हो जाएगा, याद हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। ठीक है, इस वीडियो में हम लोग इतना ही रखते हैं। और <clears throat> आपका जो है, अगर आपको चीज़ें समझ आई, चीज़ें अच्छी लगी, तो आप क्या करोगे, वीडियो को लाइक कर दोगे। हमारे जो चैनल्स हैं यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लेना बेटा, आपको बहुत फ़ायदा होगा, सच बता रहा हूँ। आप सब्सक्राइब करो, चैनल को शेयर करो। मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको मैं बहुत अच्छा कंटेंट डिलीवर करूँगा। ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर करो। ठीक है, यहाँ पे आपको पीडीएफ्स मिल जाएंगे, जो पीडीएफ आपको चाहिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, अपडेट्स के लिए आपको इंस्टा मिल जाएगा। कोई ऑनलाइन कोर्स खरीदना है हमारा ऐप डाउनलोड कर लो, ऐप डाउनलोड कर लो तो आपको क्या मिलेगा सर, ऐप पे आपको सारे ऑनलाइन कोर्सेज मिल जाएंगे, है ना, आपका अफोर्डेबल प्राइस में। या फिर आप ऑफलाइन सेंटर विजिट करो, आपको समझ में आएगा कि ऑफलाइन और ऑनलाइन स्टडीज़ में कितना डिफरेंस होता है और हम क्या कैरिकुलम फॉलो करते हैं। या आपका एक्स वाई जेड कोई भी डाउट है, ये नंबर आपको दे रखा है, कॉल करके आप जो आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हो। बैच से रिलेटेड, फीस से रिलेटेड, टाइमिंग, लोकेशन, जो आपको पूछना है वो आप इस पे नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हो। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।